हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे 10th class का जो photosynthesis है। ये photosynthesis ऐसा टॉपिक है, जैसे देखो मैंने आपको लाइफ प्रोसेस स्टार्ट करवाया हुआ है, तो जिसमें मैंने आपको बहुत सारे न्यूट्रिशन के बारे में डिस्कस किया था, जैसे हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, इस तरह से बहुत सारे न्यूट्रिशन मैंने आपके साथ डिस्कस की थी। तो आपको मैंने बताया कि जैसे amoeba जो मेरी लास्ट वीडियो थी, अगर किसी बच्चे ने नहीं देखा उस वाली वीडियो को आप जरूर देखो। जो amoeba की जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया कि amoeba कैसे फूड इनटेक करता है और कैसे कोई भी मटेरियल जो कैसे क्या क्या प्रोसेस लगती हैं फूड अब्जॉर्ब करने के लिए, या फूड जो वेस्ट मटेरियल उसको एक्सक्रीट करने के लिए क्या क्या प्रोसेसेस लगती हैं, वो सारा मैंने आपको डिस्कस किया हुआ है। एक वीडियो बनाई हुई है, हमारे चैनल में ही है, तो वो आपको लिंक भी मैंने सेंड किया हुआ था, तो आप देख सकते हो वहाँ पे। तो आज का जो टॉपिक है ये photosynthesis है। photosynthesis एक टॉपिक जो है, एक प्रोसेस है, लेकिन आपसे पहले एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। जैसे आपको पता है कि जो सिंगल सेल होता है जैसे amoeba, इसका मैंने आपको फूड का जो पूरा जो शेड्यूल था इसका, जो कैसे ये खाना खाता है और कैसे ये बाहर आउटटेक करता है जो वेस्ट मटेरियल है। तो क्या आपने कभी सोचा होगा कि ये जो प्लांट्स लगे हुए हैं, जैसे मेरे भी घर में काफ़ी सारे प्लांट्स हैं, जैसे ये देखो, ये जो सारे के सारे जो प्लांट्स हैं, क्या ये भी फूड प्रिपेयर करते हैं या फूड कहीं से लेते हैं? जैसे मैंने आपको बताया कि ऑटोट्रॉफिक क्या होता है, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या होती है, जिसमें जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो खुद का फूड प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। हेल्प किसकी लगती है? कार्बन डाइऑक्साइड की, पानी की और सूरज की जो रोशनी होती है, सनलाइट होती है, इसका यूज करके वे अपना फूड तैयार करते हैं। ये सारे के सारे प्लांट्स जो हैं। अब ये सारे प्लांट्स जो क्या है कि photosynthesis मतलब एक प्रोसेस होती है photosynthesis, जो फूड प्रिपेयर करने की इनकी विधि होती है उसको photosynthesis बोलते हैं। ये सारी कैसे होती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, बहुत ज़्यादा ब्रीफ में नहीं जाएंगे। हल्की फुल्की स्टडी है आपको 10th class में तो आप इजीली समझ जाओगे और बहुत ज़्यादा कुछ लंबी चौड़ी बातें नहीं होती, आप इजीली समझ सकते हो। जैसे आप देख सकते हो ये मेरा ही घर है, ऐसे कितना सारा यहाँ पे ये मेरी एकेडमी की जो है टैग लगा हुआ है यहाँ पे, तो ये आप देख सकते हो जितने ही पेड़ है कैसे फूड प्रिपेयर करते हैं वो हम डिस्कस करते हैं। चलो देखते हैं, ये photosynthesis लिखा हुआ है। पहले तो photosynthesis का जो मीनिंग है उसको पढ़ेंगे। फोटो मीन्स सनलाइट, या आपने वर्ड को क्या करना है, स्प्लिट कर लेना है, ठीक है। Photosynthesis, photo means sunlight, synthesis मतलब क्या करना है, मेक, प्रिपेयर फूड, अपना फूड प्रिपेयर करना है सनलाइट की हेल्प से, बस इतना ही है। और क्या क्या चीजें लगेंगी, कार्बन डाइऑक्साइड लगेगा, पानी लगेगा और न्यूट्रिएंट्स लगेंगे और सनलाइट लगेगी। तो अपना फूड ये खुद प्रिपेयर कर लेंगे, किसी से ये मांगते नहीं है। क्या आप लेके जाते हो थाली इनके पास? नहीं लेके जाते ना, वही बात है।
तो यहाँ पे एक रिएक्शन लिखी हुई है कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो यूज किया है इन्होंने, और जैसे आपको ऑक्सीजन का जरूरत होता है, इनको कार्बन डाइऑक्साइड का जरूरत होता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड का इन्होंने यूज किया, पानी का यूज किया, और ये जो मैंने साइन लिखा है ये सनलाइट का साइन बनाया, और ये इन्होंने क्या बना लिया, ग्लूकोज बना लिया। ग्लूकोज बनाने के बाद ऑक्सीजन इन्होंने बाहर छोड़ दिया जिसको हम लेते हैं, और ये पानी के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं जो आप टहनियों के जो पत्ते होते हैं उसके ऊपर आप बूंदों जैसी आप कुछ देखते हो वो होता है सारा, ठीक है। अब ये पूरी की पूरी प्रोसेस पढ़ेंगे हम। देखो आपकी बुक में ये जो मैं एक पेज टैग कर रहा हूँ, ये जो पेज है आपने ओपन करना है अपनी बुक में से, और इस बुक के जो पेज के ऊपर देखो 3-4 पॉइंट लिखे हुए हैं, और ये 3-4 जो पॉइंट हैं इसी को आपने देखना है। देखो लिखा हुआ है एक क्लोरोफिल पिगमेंट है। देख क्लोरोफिल पिगमेंट क्या होता है, जो ग्रीन कलर देता है प्लांट्स को, ठीक है। ये क्लोरोफिल पिगमेंट क्या करता है, सूरज की जो लाइट होती है उसको ऑब्जॉर्ब करता है। देखो ये इन्होंने लिखा हुआ है एनर्जी को ऑब्जॉर्ब करता है और इसको कन्वर्ट कर देता है केमिकल एनर्जी में। अब केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया, अब उस केमिकल एनर्जी ने क्या किया, पानी के जो मॉलिक्यूल, जो इसने पानी यूज किया था उसका जो मॉलिक्यूल था, कैसे मॉलिक्यूल होता है, ये होता है देखो H2 होता है, ठीक है। अब पानी का जो मॉलिक्यूल था H2 था, H2O था सॉरी, अब इसको स्प्लिट करेगा वो कौन, केमिकल एनर्जी। केमिकल एनर्जी इस मॉलिक्यूल को स्प्लिट करेगी, ऑक्सीजन को अलग कर देगी और H2 को अलग कर देगा। तो इस तरह से केमिकल एनर्जी यूज करती है। अब क्या होगा, जो ऑक्सीजन अलग हो गया वो तो ऑक्सीजन बन के बाहर निकलेगा, और जो हाइड्रोजन के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर के ग्लूकोज प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। इस तरह से करते हैं ये। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, है ना। तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ लिखा हुआ देखो थर्ड पॉइंट में कार्बन डाइऑक्साइड में के साथ जो है जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है वो ज्वाइंट हो जाता है, मतलब मिल जाता है, बॉन्ड बनाता है, जिसके कारण ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। केमिकल एनर्जी जो है पानी के जो इस मॉलिक्यूल को स्प्लिट करके ऑक्सीजन को अलग और हाइड्रोजन जो मॉलिक्यूल है उसको अलग कर देती है। बस यही था इसमें। और ये इसी पूरी की पूरी जो इस रिएक्शन को देखोगे आप, स्टडी करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि आपको केमिकल रिएक्शंस आपको आती हैं। देखो मैंने इसको बैलेंस किया हुआ है और कुछ भी नहीं। आपको ग्लूकोज का जो ये फॉर्मूला है C6H12O6, ये आपको याद करना पड़ेगा। कार्बन डाइऑक्साइड ने पानी के साथ रिएक्ट किया सूरज की रोशनी में, ये सारी प्रोसेस कौन करते हैं, प्लांट्स करते हैं, ठीक है। तो ग्लूकोज बना और ऑक्सीजन बाहर निकल गया और पानी के कुछ मॉलिक्यूल्स भी बाहर निकल गए। ये जो पानी के मॉलिक्यूल बाहर निकले ये एक्सेस वाटर है, एक्सेस वाटर जो ज्यादा यूज किया है, ठीक है, वो सारा एक्सेस वाटर बाहर निकल जाता है इस तरह से। ये थी पूरी की पूरी photosynthesis, और इसी प्रोसेस को हम photosynthesis बोलते हैं। और इसका जो सही तरीका लिखने का वही है कि plants make their own food in the presence of sunlight with the help of carbon dioxide and water and some minerals, and end product glucose, oxygen and water molecule are produced। ये आप लिख सकते हो, ठीक है। और ये थी photosynthesis. और आगे है, और अब देखो मेन बात है कि देखो कार्बन डाइऑक्साइड इसने लिया, ऑक्सीजन इसने छोड़ दिया, पानी लिया, पानी जो एक्सेस में था वो इसने रिलीज कर दिया प्लांट्स ने। तो ये करते कैसे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। तो एक होता है स्टोमेटा। आपकी बुक में स्टोमेटा की जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से दिखाई जा रही है, तो आप देख सकते हो। तो जो स्टोमेटा होते हैं, मैं आपको ये पिक मैंने आपको दिखाई हुई है। तो स्टोमेटा के अंदर देखो आप क्या देख रहे हो, क्लोरोफिल देख रहे हो, गार्ड सेल देख रहे हो। बुक को साथ में ओपन करके रखो, आपको समझ में आ जाएगा। स्टोमेटा के अंदर देखो गार्ड सेल है, गार्ड सेल के अंदर क्लोरोफिल है। क्लोरोफिल पिगमेंट क्या करता है, ग्रीन कलर देता है। वो क्लोरोफिल क्या काम करेगा, सनलाइट को अब्सॉर्ब करेगा, केमिकल एनर्जी में चेंज कर देगा। केमिकल एनर्जी क्या करेगी, वाटर मॉलिक्यूल को स्प्लिट कर देगा। ऐसे ही है, ठीक है सारा। और ये जो स्टोमेटा होते हैं ये एक ओपन और क्लोज आपको बुक के अंदर दिखाए गए हैं, ठीक है। ओपन है और एक क्लोज है, ठीक है। अब जब जरूरत होती है ये ओपन हो जाते हैं। कैसे ओपन होंगे, ये जो गार्ड सेल हैं, ये गार्ड सेल क्या करेंगे, जब ये स्वेलड मतलब फूल जाते हैं तब ये जो स्टोमेटा जो पोर होता है ये ओपन हो जाता है। जब ये गार्ड सेल श्रिंक करेंगे तब ये जो स्टोमेटा की जो ओपनिंग है ये क्लोज हो जाती है, ठीक है, श्रिंक करने की वजह से। अब देखो, और ये जो फोटो है ये स्टोमेटा की, ये प्रैक्टिकल लैब में, साइंस लैब में माइक्रोस्कोप के अंडर देखी गई है और ये रियल है फोटो, देख सकते हो आप लोग। तो मैं अगर बात करूं, गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, ठीक है, पानी की कमी हो जाती है, प्लांट्स को पानी उतना मिलता नहीं जितना इसको चाहिए, ठीक है। तो ये अपने जो गर्मी में दोपहर में ये स्टोमेटा बंद कर देते हैं, ठीक है। बंद क्यों करते हैं, ताकि इनकी जो बॉडी के अंदर, इसकी प्लांट बॉडी के अंदर जो पानी है वो निकल ना जाए, ठीक है। अगर निकल गया तो उनको पानी की कमी हो जाएगी और ये मर सकते हैं, बीमार हो सकते हैं, जैसे हम बीमार हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो स्टोमेटा है, स्टोमेटा की जो पोर होते हैं, इसी पोर से जब ये पोर ओपन हो गया तो कार्बन डाइऑक्साइड इंटर कर गया, अब पोर ओपन हो गया तो ऑक्सीजन बाहर आउटसाइड में आ गया, ठीक है। ये पोर जब ओपन होगी तब गैसेस का एक्सचेंजेस होता है। यहाँ पे आप लिख सकते हो कि जो स्टोमेटा होता है, स्टोमेटा के कारण ही जो क्या है गैसेस का एक्सचेंज होगा, एक्सेस वाटर का रिमूवल होगा, ठीक है। जब एक्सेस वाटर का रिमूवल होता है तो पेड़ों की जो छाएं होती है वो ज़्यादा ठंडी लगती है हमें, ठीक है। ये एक प्रोसेस होती है, आपको आगे बताऊंगा मैं इसके बारे में, ठीक है। ये कूल डाउन इफेक्ट बोलते हैं इसको, ठीक है, ट्रांसपीरेशन कहा जाता है। तो यही था बेटा आज जो प्लांट्स कैसे फूड अपना प्रिपेयर करते हैं, कौन कौन सी प्रोसेस लगती हैं और स्टोमेटा क्या है, स्टोमेटा किस चीज़ में हेल्प करता है, ये सारी की सारी आपको मैंने कुछ इंट्रोडक्शन आपको दी है। तो आप ये वीडियो को देखो ध्यान से और फिर अपनी बुक को जो है वो फॉलो करो, बुक में पढ़ो आप जितना है, ठीक है। और आपने इतना ही पढ़ना है, जो स्टोमेटा तक का आपने रीड करना है और कुछ भी नहीं। और जिन्होंने amoeba की जो वीडियो नहीं देखी वो आप देख सकते हो वीडियो, ठीक है। तो वो मेरे चैनल में जाकर के आप वीडियो जितनी भी है वो सारी देख सकते हो, जो बच्चा न्यू है वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही स्टूडेंट्स, कल मिलेंगे न्यू टॉपिक के साथ, न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स वो करेंगे हम, ठीक है। आज के लिए bye, thank you so much.